नमस्ताव आप देखरें टीजस 24 नियूज और मैं हूँ आपके साथ जूती गनोंचा आए इप नज़र आते ही खबर कियो बच्चों की विवाद में लाइफ फाइरिंग एक दर्जन से जादा लोग हुए घायर ठाना शहजाद नगर में बच्चों के विवाद में लाइफ फाइरिंग और पत्राव हुआ दोनों पक्षों की आपस में फाइरिंग का लाइफ वीडियो देख सकते हैं किस तरह से चट पर चड़े हुए कुछ यूवक अपनी बंदूग और राइफरोर से धड़ा धड़ फाइरिंग कर रहे हैं प्रधान पक्ष और प्रित्याशी प्रधान में हुई फाइरिंग का लाइफ वीडियो फाइरिंग और पत्राओं में एक दर्जन से जादा लोग घायल हुए घायलों को जिला अस्पताल में कराया गया भरती मौके पर पहुचे अपर पुलिस अधिक्षक संसार सिंग ने किया मुआइना शहजाद नगर थाना छेत के दुरगन गला गाउं का मामला थाना शहजाद नगर छेतर में एक समुदाए के लोगों के बीच जगडा हो गया क्या है मामला सर्थ आज दिनाग 14 पांच 2021 को दुरगन गला थाना शहजाद नगर में एक समुदाए के दो पक्षों के बच्चों में बादिवाद हो गया था जगडा बढ़ गया और दोनों तरब के लोगों में मार्पीट और फारिंगी घटना हो गई दोनों पक्षों के बीच में कुछ लोग हैल हुए जिने इलाज है तो जिला स्पताल भीच दिया गया गंभी रूप से घाल एक एक लक्षी को हार सेंटर भी फर्किया गया है पुरिस दोरा मुदद मलिक पर विधिकारवे के जाने हैं मैं आज दूपर अपने गादी से और दावर से यदी मिलने के लिए गया गया हुए कुछ दोस्त पहले गिराम दूपर में मैं तायगा इंटिकाल हो गया है तो मैं उनका दुप में शामिल होने के लिए गया आगा वहां से बापसी आ रहा था तो जापर जो भी पेधान पत्वी है और हिस्टी शीटर है उसने अपने भतेजियों भांजों के साथ में मुझे दूजीव वहां पर घेली और तमाम मुझ पे लोगों ने हमला किया वहां पर हमलावर के पास फिर मुझ पर फारिंग की गई आपके चोट लगी जी-जी मुझ पर तमाम चोटे लगी इस पर मेरे सिर में चोट है बहुत जादा मेरे हाथ में चछ रहे हैं इसकी वज़ा से जिनपत रामपुर के थाना शहजाद नगर छेट के दुरगनगला गाउ में ईद के दिन चुनावी रंजिस को लेकर दो पक्ष आमने सामने से आ गए है जी हाँ दुरगनगला गाउ में मौझूदा जीत हुआ प्रधान पती जाफर और उसका विरोधी दूसरे नमबर का प्रधान प्रत्याशी आसिम ने ये दोनों पक्ष आमने सामने आ गए और दोनों तरफ से फाइरिंग और पत्थरबाजी हुई जिसमें दोनों पक्षों के लगबख एक दरजन से जादा लोग फाइरिंग और पत्थरबाजी में घायल हो गए सूचना मिलते ही अपर पुलिस सदिक्षक संसार सिंग और सीओ सिटी तुरन घटनासतर पहुचे और उनोंने वहाँ पर घटना में घायल हुए घायलों को जिलासपताल पहुचाया और वहाँ के लोगों से पुस्ताश की हालांकि अभी तक पुलिस ने किसी भी पक्ष की ओर से कोई एफायार दर्ज नहीं की है पुलिस अभी जाच कर रही है और घायलों के मेडिकल कराने में लगी हुई है बोचे कौन से इन्वार सुपराइब करें बोचे कौन से निवार सुपराइब करें अभी जोड़ा है ऐसी ही खबर से जूरे रहेंगे के आप देखते रहें टेजिस 24 दियूस